हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल study Supply में। सो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपके जो बोर्ड एग्जाम है काफ़ी नज़दीक आ चुके हैं। अब दोस्तों हमें स्मार्ट स्टडी करनी है। उसी स्मार्ट स्टडी के चलते अब मैं आपके लिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ। कई सारी वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ जिसमें मैंने काफ़ी सारे साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बताए हुए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं। आपकी साइंस का जो अध्याय छः है जैव प्रक्रम, इसके सभी महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो देखते हैं हम पहले प्रश्न से। फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वसा को वसीय अम्ल में कौन सा विकार परिवर्तित करता है? इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा लाइपेज। याद रखिएगा दोस्तों, क्या आंसर हो जाएगा? लाइपेज। नेक्स्ट है, श्वसन की प्रक्रिया होती है उपचयन, अपचयन, उत्सर्जन, अवशोषण। तो इसका आपका करेक्ट आंसर दोस्तों आ नंबर का ऑप्शन हो जाएगा उपचयन। अगला देखते हैं, यदि लार में लारे एमाइलेज का अभाव हो जाए तो मुख गुहा की कौन सी घटना प्रभावित होगी? याद रखना दोस्तों बा नंबर का ऑप्शन स्टार्च का शर्करा में विघटन, स्टार्च का शर्करा में विघटन, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भोजन नली का कौन सा भाग यकृत से पित्तरस प्राप्त करता है? आमाशय, अग्नाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत। तो इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों छोटी आंत। क्या आंसर हो जाएगा? छोटी आंत। नेक्स्ट देखिए, मांसपेशियों में ऑक्सीजन की कमी प्राय क्रिकेट खिलाड़ियों के पैरों में जकड़न का कारण बनती है। इसका क्या कारण होता है? तो इसका कारण होता है दोस्तों पाइरुवेट का एथेनॉल में परिवर्तन। ऑप्शन नंबर आ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है, मनुष्य के पाचन तंत्र में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का स्रावण किस भाग से होता है? आमाशय, अग्नाशय, यकृत, पित्ताशय। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आमाशय, यानी कि आमाशय से हाइड्रोक्लोरिक हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का स्रावण होता है। अगला देखिए, जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में तोड़ने के लिए प्रयुक्त जैविक उत्प्रेरक विटामिन, मिनरल, एंजाइम, हार्मोन। तो क्या होता है दोस्तों, जो जटिल पदार्थ होते हैं उनको सरल पदार्थों में अपघटित करने का काम कौन करता है? एंजाइम करता है। तो आपका ऑप्शन नंबर सा करेक्ट हो जाएगा। आठवां देखिए, पर्णरंध्र के खुलने और बंद होने की प्रक्रिया निम्नलिखित पर निर्भर होती है। ऑक्सीजन, तापक्रम, गार्ड कोशिका में जल की मात्रा, कार्बन डाइऑक्साइड। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, गार्ड कोशिका में जल की मात्रा पर निर्भर करती है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला है, निम्न में से क्या प्रकाश संश्लेषण में नहीं होता? क्लोरोफिल द्वारा ऊर्जा का अवशोषण, प्रकाश ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन, कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में उपचयन अपचयन और कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन। तो आप सभी जानते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन नहीं होता। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं।
दसवां देखिए, प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक नहीं है। कार्बन डाइऑक्साइड, सूर्य का प्रकाश, पानी और ऑक्सीजन। आप सभी जानते हैं दोस्तों, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए कार्बन डाइऑक्साइड, पानी और सूर्य का प्रकाश तीनों आवश्यक होते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर द यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती। ग्यारहवा देखिए, पत्ती की सतह पर पाए जाने वाले छिद्र। याद रखिएगा दोस्तों, त्रिमासिक परीक्षा में भी आया है, पिछली पिछली परीक्षाओं में भी पूछा गया है। तो इस प्रश्न का आंसर याद रखना, पत्ती की सतह पर पाए जाने वाले छिद्र को हम स्टोमेटा कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टोमेटा। बार बार देखिए, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधे के किस भाग में होती है? आप सभी जानते हैं पत्ती में होती है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, आहार नली का वह भाग जहां कोई पाचन क्रिया नहीं होती, मुख गुहिका, ग्रसिका, आमाशय, छोटी आंत। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्रसिका। आमाशय में पाए जाते हैं एच सी एल, प्रोटीन पाचक एंजाइम, श्लेष्मा, उपरोक्त सभी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। अगला है, आहार नली का सबसे लंबा भाग होता है छोटी आंत, आमाशय, ग्रसिका, मलाशय। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों छोटी आंत। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। देखिए, सूक्ष्म रोम का कार्य होता है सतही क्षेत्रफल को बढ़ाना, भोजन का अवशोषण, दोनों, कोई नहीं। तो सूक्ष्म रोम का कार्य होता है दोस्तों दोनों, सतही क्षेत्रफल को भी बढ़ा देता है और भोजन का अवशोषण भी करता है। अगला है, श्वसन प्रक्रिया है ऊष्माशोषी क्रिया, ऊष्माक्षेपी क्रिया, दोनों, दोनों ही नहीं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ऊष्माक्षेपी क्रिया। अगला देखिए, ग्लूकोज का पाइरूवेट में विखंडन होता है कोशिका द्रव्य में, माइको माइटोकॉन्ड्रिया में, केंद्रक में और डीएनए में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कोशिका द्रव्य में। क्लियर। अगला देखिए, एटीपी का उपयोग होता है पेशियों को सिकोड़ने में, प्रोटीन संश्लेषण में, तंत्रिका आवेश संचरण में, उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। एटीपी का उपयोग तीनों चीजों में होता है। अगला देखिए, लार में पाए जाने वाले एंजाइम सलाइवरी एंजाइम का कार्य होता है। अब एक लार में एंजाइम पाया जाता है जिसका नाम है दोस्तों salivary enzyme amylase, sorry salivary salivary amylase. इसका कार्य क्या होता है? प्रोटीन को, प्रोटीन का अमीनो अम्ल में विघटन, स्टार्च का शर्करा में विघटन, वसा का वसीय अम्ल में विघटन और विटामिन का अवशोषण। तो इसका कार्य होता है स्टार्च का शर्करा में विघटन करना। ऑप्शन नंबर बा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला देखिए, यकृत द्वारा पित्तरस आहार नली के किस भाग में स्रावित होता है? आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत, ग्रसिका। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों छोटी आंत।
अगला देखिए, कार्बोहाइड्रेट के आयोडीन विलयन परीक्षण में कौन सा रंग प्राप्त होता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नीला बैंगनी। याद रखना दोस्तों, क्या हो जाएगा? नीला बैंगनी। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, आहार नली के किस भाग में भोजन का पूर्ण पाचन होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से इसको याद रखिएगा। छोटी आंत में दोस्तों, आहार नली के छोटी आंत में भोजन का पूर्ण पाचन होता है। तो ये दोस्तों आज की इस वीडियो के सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे जो कि मैंने आपको करवा दिए हैं। आप इन सबको देख सकते हैं एक बार और देखिए, ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए हैं। उम्मीद है दोस्तों आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, जय हिंद।